नमस्कार किसान भाईयों राई तोरिया या सर्सों की खेती के दोरान हमें कई बातों का ध्यान रखना होता है हाला कि परमपरागत विधी से खेती तो आप वर्षों से करते आ रहे होंगे लेकिन खेती के कारियों में छोटी छोटी बातों का विशेश खयाल रखने से आप अच्छी फसल ले सकते हैं आईए सबसे पहले जाने कि तिलहनी फसलों में राई तोरिया वसर्सों की बुआई के लिए उचित समय क्या है और इसके लिए भूमी की तयारी किस तरह से की जानी चाहिए यू तो बुआई का समय क्रिशी पारिस्थितिक शेत्रों के अनुसार निर्भर करता है पर मुख्य उत्पादन शेत्रों में बुआई का उचित समय सितंबर मर्ध्य से लेकर अक्टूबर अंत तक का है अच्छी बुआई के लिए दिन का अधिक्तम तापमान सामानित तह 33 डिगरी सलसियस से अधिक नहीं होनी चाहिए और अगर आपने बुआई में देर कर दी तो इससे उपज और तेल की मात्रा दोनों में ही कमी आती है अत्यधिक अमलिय एवं छारिय मिट्टी इसकी खेती के लिए अच्छी नहीं है ये फसल समतल और अच्छे जल निकासी वाले बलवाई दोमट से दोमट मिट्टी में अच्छी उपज देती है सिंचित छेत्रों में पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से और उसके बाद तीन से चार जुताई तवेदार हल से करनी चाहिए और गर्मी में खेत की गहरी जुताई करें ताकि जमीन के कीड़े मकोडे नश्ठ हो जाएं बारानी शेत्रों में प्रत्येक जुताई के बाद तवेदार हल से जुताई कर नमी को सनरक्षित करना चाहिए साथ ही साथ पाटा भी लगाना ना भूले अंतिम जुताई के समय चार प्रतिशत इंडो सलफॉन या डेर प्रतिशत क्यू नॉल फॉस 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेर की दर से मिट्टी में मिला दे ताकि भूमिगत कीडों की रोक थाम की जा सके